भाइयों, आप सभी को आज सबसे पहले तो नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं और मैं माता रानी से प्रार्थना करूंगा कि माता रानी आप सबके जीवन में ढेर सारी खुशियां लाए, माता रानी आप सबके जीवन में ढेर सारा पैसा लाए और मुझे आशीर्वाद दे कि मैं यूं ही निस्वार्थ भाव से आप सबकी सेवा करते रहूं, यानी अपनी दमदार प्रेडिक्शन के दम पे आप सबको फैंटेसी के फील्ड में यूं ही पैसा विन कराते रहूं। तो भाई देखो, आज आईपीएल में पंजाब के सामने होगी हैदराबाद की चुनौती। आप सबको बता दूं कि IPL 2024 में दोनों ही टीमों ने अब तक कुल चार चार टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं और दोनों ही टीम चार चार टी ट्वेंटी मैच खेलने के बाद अब तक दो दो टी ट्वेंटी मैचेस को विन कर चुकी है। तो भाई इस टी ट्वेंटी मैच में कौन सी टीम विन कर सकती है, भाई इस टी ट्वेंटी मैच में कौन से बल्लेबाज रन मारेंगे, भाई इस टी ट्वेंटी मैच में कौन से गेंदबाज विकेट लेंगे, भाई इस टी ट्वेंटी मैच में अपनी फैंटेसी टीम में कौन कौन से खिलाड़ियों को कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा, बस आप वीडियो देखते जाओ। तो पहले बात करेंगे पिच और कंडीशन के बारे में। भाई आप सब जानते होंगे कि IPL 2024 में ये वेन्यू में अब तक सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच हुआ और सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच की परफॉर्मेंस देखने के बाद ये प्रेडिक्ट करना बड़ा ही मुश्किल काम है कि इस वेन्यू में जो पिच है वो कैसे बिहेव करेगी। तो आप सबको बता दो कि भाई साल तेईस चौबीस के अंदर इस वेन्यू पे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी टूर्नामेंट हुआ, ये टी ट्वेंटी टूर्नामेंट है। इस टूर्नामेंट में इस वेन्यू के ऊपर कुल नौ टी ट्वेंटी मैच हुए, नौ में से सात टी ट्वेंटी मैच में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने विन किया, जबकि चेस करने वाली टीम भी दो मैच विन करने में कामयाब हुई। लेकिन भाई मेरे को लगता है वो टी ट्वेंटी मैच मैक्सिमम दिन में थे, ये टी ट्वेंटी मैच शाम को होगा, तो इस मैच में चेस करने वाली टीम का पलड़ा भारी हो सकता है। दूसरा, अगर इस वेन्यू के स्कोरिंग पैटर्न की बात की जाए तो देखा गया था इस वेन्यू का जो स्कोरिंग रन रेट है वो 8.51 था। तो हम कुल मिला के ये कह सकते हैं कि इस वेन्यू पे अपने को एक न्यूट्रल विकेट देखने को मिल सकता है, जिसके ऊपर गेंदबाज बल्लेबाज दोनों अच्छा करेंगे, लेकिन स्लाइटली एडवांटेज बल्लेबाजों को होगी। अगर बाउंड्री की बात करें तो यहाँ जो स्क्वायर बाउंड्री वो चौहत्तर यार्ड की है, सामने की बाउंड्री इक्यासी यार्ड की है। तो आप कह सकते हैं कि ये वेन्यू पे जो बाउंड्री वो मीडियम से बड़ी है। तो इस वेन्यू पे खेले गए तेईस मार्च दो हज़ार चौबीस वाले टी ट्वेंटी मैच की बात करें, भाई पंजाब दिल्ली का मैच था। अभी हमने क्या सीखा कि इस वेन्यू पे न्यूट्रल विकेट देखने को मिल सकती है, जो स्कोरिंग रेट है 8.51 के आसपास हो सकती है। प्लस में ये वेन्यू के ऊपर बल्लेबाज गेंदबाज दोनों अच्छा करेंगे, लेकिन स्लाइटली थोड़ी एडवांटेज बल्लेबाजों को होगी। तो इस टी ट्वेंटी मैच में आप देखो पंजाब की टीम ने लगभग 8.51 की औसत से ही रन स्कोर किए, लगभग एक सौ चौहत्तर, यानी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। फिर इसी वेन्यू पे दिल्ली की टीम ने इस टारगेट को 19 ओवर में चेस कर दिया, यानी हमने क्या देखा, जो पीछे वो न्यूट्रल है, इस पे बल्लेबाज गेंदबाज दोनों अच्छा कर सकते हैं, लेकिन स्लाइटली एडवांटेज बल्लेबाजों को है। तो आपने देखा बल्लेबाजों ने गेंदबाज के कंपेयर में इस वेन्यू पे अच्छा परफॉर्म किया। अब भाई अगर गेंदबाजी डिपार्टमेंट की बात की जाए तो इस वेन्यू के ऊपर तेज गेंदबाजों ने आठ, तो स्पिन गेंदबाजों ने चार बल्लेबाजों को आउट किया। आप कहोगे इस वेन्यू के ऊपर तेज गेंदबाज स्पिन के कंपेयर में ज्यादा विकेट लेते हैं, लेकिन भाई अगर आप डिटेल इन, इन, इन स्टैट्स के बारे में जाओगे तो आपको जान के हैरानी होगी कि इस वेन्यू के ऊपर जो इंपैक्ट है वो स्पिन गेंदबाज ने ज्यादा पैदा किया कंपेयर में तेज गेंदबाजों के, क्योंकि स्पिन गेंदबाज ने बानवे रन देके चार बल्लेबाजों को आउट किया। स्पिन गेंदबाजों की औसत तेईस की है, जबकि तेज गेंदबाज ने दो सौ इक्यावन रन देके आठ बल्लेबाजों को आउट किया, औसत इकतीस किया है, यानी स्पिन गेंदबाज ने वो टी ट्वेंटी मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी। बस ध्यान ये रखना वो टी ट्वेंटी मैच दिन में था, तो वैसे भी दिन में जब टी ट्वेंटी मैचेस होते हैं तो स्पिन गेंदबाज के अच्छी परफॉर्मेंस करने के चांस इंक्रीज होते हैं। तो आपने क्या करना है, इस मैच में टॉस पे थोड़ा सा एक्टिव हो जाना है। आपने देखना है जो टीम का कप्तान टॉस विन कर रहा है वो इस मैच में पहले क्या डिसाइड करे, बल्लेबाजी या गेंदबाजी। मान लो कप्तान ने टॉस जीत के पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, तो क्या कप्तान ने ऐसा मेंशन किया कि भाई दूसरी पारी में ड्यू आ सकती है? क्योंकि कप्तान अगर ऐसा कहता है भाई दूसरी पारी में ड्यू आ सकती है, इस वजह से मैं पहली पारी में गेंदबाजी करूंगा, तो इसका मतलब है दूसरी पारी में स्पिन गेंदबाज को अच्छी गेंदबाजी करने के चांस कम है, अनटिल अनलेस अपोनेंट टीम के जो बल्लेबाज हैं वो अपोनेंट टीम के स्पिन गेंदबाज को फ्री फोकट में अपने विकेट को थ्रो ना कर दें। तो उम्मीद करता हूं भाई आपको ये वेन्यू पूरे अच्छे तरीके से समझ आ गया। तो भाई अब देखो, मान लो मेरे को ये टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग और स्मॉल लीग दोनों ही लीग में अच्छा परफॉर्म करना है, तो इस टी ट्वेंटी मैच में मेगा लीग और स्मॉल लीग दोनों ही लीग में मैं कैसे अच्छा परफॉर्म कर पाऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, बस वीडियो को देखते जाओ। सबसे पहले मेगा लीग की बात करते हैं। भाई देखो ये मैच है पंजाब हैदराबाद के बीच, मैच पंजाब भी विन कर सकती है, मैच हैदराबाद भी विन कर सकती है। सबसे पहले मैं मेगा लीग की टीम बना रहा हूं कि भाई मेरे को लग रहा है कि आज ये मैच हैदराबाद विन करेगी। हैदराबाद टीम ये मैच कैसे विन कर सकती है, पहला केस क्या बनेगा कि भाई हैदराबाद टीम के गेंदबाज ने IPL 2024 में अच्छी गेंदबाजी बिल्कुल नहीं करवाई। हम एक बार फिर मान लेते हैं कि इस टी ट्वेंटी मैच में हैदराबाद टीम के गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इनकी टीम के गेंदबाज ने IPL 2024 में ऑन एन एवरेज एक टी ट्वेंटी मैच में अपोनेंट टीम को 199 रन कंसीड करे। अब इनकी टीम मैच एक मैच कैसे विन कर सकते हैं गेंदबाजों की अच्छी परफॉर्मेंस ना करने के बावजूद, कि इनकी टीम के गेंदबाजों को इनकी टीम के बल्लेबाज सपोर्ट कर दें, क्योंकि आप लोग जानते हैं हैदराबाद टीम ने IPL 2024 में जो भी मैचेस विन करे वो मैचेस अपने गेंदबाज को जब इनके बल्लेबाज ने सपोर्ट किया तभी विन किया। अगर इनके बल्लेबाज गेंदबाज को सपोर्ट नहीं कर पाते तो हैदराबाद टीम के मैच विन करने के चांस कम है। और हैदराबाद टीम की बल्लेबाजी औसत की बात करें तो IPL 2024 में आप ये कह सकते हैं औसतन एक टी ट्वेंटी मैच में इनकी टीम ने दो सौ छह रन मारे। तो अपना पहला फैंटेसी टीम बन गया कि भाई आज इस मैच में हैदराबाद के गेंदबाजों ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया और पंजाब टीम के बल्लेबाजों ने भी अच्छा किया, हैदराबाद के बल्लेबाजों ने भी अच्छा किया, लेकिन एट the and इस टी ट्वेंटी मैच को हैदराबाद टीम विन करती है। और मैंने एक फैंटेसी टीम ग्रैंड लीग का बना भी रखा है जो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको शेयर करूंगा। फिर आज इस मैच में हैदराबाद मैच कैसे हार सकती है, एक केस तो ये बनेगा कि भाई हैदराबाद टीम के जो गेंदबाज हैं वो तो एज it is गंदी गेंदबाजी मैच में करेंगे, लेकिन इनकी टीम के गेंदबाज को अपने बल्लेबाजों का सपोर्ट नहीं मिला और बल्लेबाजों के सपोर्ट ना मिलने के चलते इस मैच को हैदराबाद हार जाएगी। तो ऐसा भी मैंने ग्रैंड लीग का फैंटेसी टीम बना रखा है, यानी मेगा लीग की टीम बना रखी है, आपको इस वीडियो में शेयर करूंगा। हम एक तीसरा टीम भी बना सकते हैं कि भाई मान लेते हैं कि इस टी ट्वेंटी मैच में हैदराबाद के गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करते हैं और बल्लेबाज को गेंदबाज को ज्यादा सपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो ऐसा करके भी हैदराबाद टीम इस मैच को विन कर सकती है। तो ये तीन चार फैंटेसी टीम है जो इस मैच में हम बनाएंगे तो निश्चित तौर पर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। कैसे क्यों सारी बात आपको समझाऊंगा।
अब भाई आप देखो, हैदराबाद टीम का हम पहला फैंटेसी टीम बना रहे मेगा लीग में कि इस मैच में हैदराबाद टीम के गेंदबाज को उनके बल्लेबाज सपोर्ट करेंगे और अपनी बल्लेबाजी अच्छी बल्लेबाजी करके टीम को मैच विन करा देंगे। तो IPL 2024 में देखो कौन से बल्लेबाज ने इनकी टीम के लिए रन मारे हैं। ट्रेविस हेड बल्लेबाजी औसत सैंतीस की, अभिषेक बल्लेबाजी औसत 40 की, मार्करम बल्लेबाजी औसत 42 की, हेनरी क्लासन 88। यानी अगर इस टी ट्वेंटी मैच में इनके गेंदबाज बेकार गेंदबाजी करते हैं और टीम को इनकी टीम के बल्लेबाज सपोर्ट करके मैच विन कराते हैं तो ये चारों बल्लेबाज है जिनको इस टी ट्वेंटी मैच में अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। तो मैंने पहला मेगा लीग का टीम बनाया कि भाई इस टी ट्वेंटी मैच में हैदराबाद के गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाए, पंजाब और हैदराबाद के बल्लेबाज ने अच्छी बल्लेबाजी की और एट the end ये टी ट्वेंटी मैच को हैदराबाद ने विन कर लिया, ठीक है। तो देखो मेरी फैंटेसी टीम में कौन कौन से खिलाड़ी आपको नजर आ रहे हैं। सबसे पहले हैदराबाद की बात करें, ट्रेविस हेड हो गया, अभिषेक हो गया, मार्करम हो गया और क्लासन हो गया। मैंने आपको कहा हैदराबाद टीम को अपने बल्लेबाजी के दम पे इस मैच को विन करना है, गेंदबाजी को कवर करके, तो इन चारों का चलना जरूरी है। तो ये चारों ही खिलाड़ी आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आ रहे हैं। अब हमने क्या कहा था, हैदराबाद इस टी ट्वेंटी मैच में अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाई तो पंजाब के बल्लेबाजों को चलना चाहिए। धवन फैंटेसी टीम में जॉनी बेयरस्टो है, नीचे सैम करन है और लियाम लिविंगस्टन है। मेरे को लग रहा है अगर इस मैच में लियाम पूरी तरह फिट है, जो कि नेट्स में बल्लेबाजी भी कर रहा था, तो इस टी ट्वेंटी मैच में सिकंदर रजा के प्लेस पे वापस आ सकता है। तो मैंने पंजाब टीम के टॉप चार बल्लेबाजों को टीम में ले लिया, जो इस मैच में मेरे को लगता है अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मेरे बल्लेबाजी डिपार्टमेंट कंप्लीट हो गया। गेंदबाजी में चलते हैं तो हैदराबाद की टीम से पैट कमिंस आपने देखा होगा कि IPL 2024 में अभी तक टीम का सबसे सक्सेसफुल गेंदबाज है, इकोनॉमिकल गेंदबाजी की है। पैट के साथ फायदा यह है कि बल्लेबाजी भी आपको कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और काफी अच्छे फील्डर हैं, तो इस वजह से मैंने पैट कमिंस को टीम में रखा। और अब पंजाब की टीम से कौन से गेंदबाजों को लिया, कगिसो रबाडा और हरप्रीत बरार फैंटेसी टीम में। तो इस टी ट्वेंटी मैच में मैंने फैंटेसी टीम जो बनाया है, इस फैंटेसी टीम में जिन गेंदबाजों को रखा है उन गेंदबाजों से गेंदबाजी डिपार्टमेंट में ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, और ज्यादा एक्सपेक्टेशन ना है तो इसका मतलब यह है कि जो गेंदबाज हैं ये टी ट्वेंटी मैच में सिर्फ एक से दो बल्लेबाजों को आउट करें। आप सवाल करोगे भाई आपने अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान कैसे बनाया? देखो कप्तान वाइस कप्तान आपको खुद डिसाइड करना है। मैंने क्या कहा कि इस मैच में पंजाब के बल्लेबाजों ने अच्छा किया, हैदराबाद के बल्लेबाजों ने अच्छा किया, लेकिन एट the end जो मैच है हैदराबाद विन कर गया। तो सिंपल सा मतलब ने गेंदबाज को फैंटेसी टीम में कप्तान नहीं करना, हमने इस फैंटेसी टीम में बल्लेबाज को कप्तान करना है। और हैदराबाद टीम के बल्लेबाज अच्छा कर रहे हैं तो हैदराबाद टीम के बल्लेबाज को ऐसा कैप्टन वाइस कैप्टन हम लोग इस टी ट्वेंटी मैच में फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो ये अपना बन गया मेगा लीग का कॉम्बिनेशन नंबर एक। अब हम बात करते हैं मेगा लीग के कॉम्बिनेशन नंबर दो के बारे में। अब मैंने दूसरा फैंटेसी टीम मेगा लीग का बनाया कि आज पंजाब की टीम टारगेट को चेस करती है, ठीक है, लेकिन पंजाब टीम अच्छी गेंदबाजी करती है और इस मैच में हैदराबाद टीम के बल्लेबाज को जल्दी आउट करती है। यानी हैदराबाद टीम के जो गेंदबाज हैं उनके अपने बल्लेबाजों को सपोर्ट नहीं मिला, उनको अपने बल्लेबाजों का सपोर्ट नहीं मिला। तो मैंने क्या करा, ऐसा कीपर बल्लेबाज क्लासन को टीम में ले लिया, फिर इनकी टीम से अभिषेक है और शहबाज अहमद है, ये तीन खिलाड़ी आपको नजर आ रहे हैं मेरी फैंटेसी डिपार्टमेंट, मेरी फैंटेसी टीम में, ऐसा कीपर, ऐसा बल्लेबाज और ऐसा ऑलराउंडर। गेंदबाजी की बात करें तो नीचे से पैट कमिंस को लिया, यानी मैंने फैंटेसी टीम बनाया था कि इस मैच में पंजाब के गेंदबाज चले, बल्लेबाज हैदराबाद के अपने गेंदबाज को सपोर्ट नहीं कर पाए, हैदराबाद की टीम मैच हार गई। तो हैदराबाद टीम के ज्यादा बल्लेबाज आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर नहीं आएंगे। हैदराबाद के बल्लेबाज नहीं चले तो फिर भाई पंजाब के गेंदबाज चलने चाहिए। तो पंजाब की टीम की ओर से कगिसो रबाडा है, हर्षल पटेल है, हरप्रीत बरार है, राहुल चहर है और सैम करन है, ठीक है। तो इन सबको फैंटेसी टीम में लिया कि गेंदबाजी में कंट्रीब्यूट करेंगे। सैम गेंदबाजी के साथ बल्लेबाजी में कंट्रीब्यूट कर सकता है। और इस मैच में जब हैदराबाद की बल्लेबाजी नहीं चली तो हो सकता है कि पंजाब को कम टारगेट चेस करना हो, तो इसी वजह से धवन, बेस्टो और सैम करन इन्हीं खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में रखा है। अब इस वाले टी ट्वेंटी मैच में कप्तान वाइस कप्तान आप किससे बना सकते हैं? इस मैच में आप कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं तो पंजाब के गेंदबाजों को, कि पंजाब के गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी करके हैदराबाद के बल्लेबाजी को कोलैप्स कर दिया, या पंजाब टीम के ओपनिंग बल्लेबाजों को जैसे धवन, जॉनी बेयरस्टो, कि इस टी ट्वेंटी मैच में पंजाब की टीम इस मैच को आठ से नौ विकेट से विन कर ले। यहाँ पे दोस्तों आप सैम करन को भी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं, क्योंकि सैम को इस मैच में चार ओवर गेंदबाजी को मिल गया तो सैम भी विकेट निकाल लेगा, प्लस में सैम बल्ले के साथ कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो ये दो मेगा लीग के टीम बन गए। तीसरा मेगा लीग का टीम बना के टॉस के बाद मैं आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया, बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जो तीसरा फैंटेसी टीम मैं बनाऊंगा वो कैसे बनाऊंगा कि भाई हैदराबाद टीम के गेंदबाज ने अच्छी गेंदबाजी की, पंजाब के बल्लेबाज नहीं चले और हैदराबाद टीम के बल्लेबाज ने कम कंट्रीब्यूट करके इस मैच को अपनी टीम को विन करा दिया। तो ऐसा फैंटेसी टीम आप खुद भी बना सकते हैं, खुद नहीं बना पा रहे टॉस के बाद टेलीग्राम में आपको बना के शेयर कर दूंगा, ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो भाई देखो मेगा लीग में तो हम एक से ज्यादा फैंटेसी टीम बना सकते हैं और किसी भी खिलाड़ी को फैंटेसी टीम में ले सकते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं स्मॉल लीग की तो स्मॉल लीग में अच्छा परफॉर्म करना है तो हमें यह पता होना चाहिए कि इस मैच में वो कौन से ग्यारह खिलाड़ी हैं जो सबसे बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। इस वजह से हमें एक एक खिलाड़ी के बारे में इन डिटेल इस वीडियो में चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले धवन की बात की जाए तो भाई धवन जब पिछली बार खेला था हैदराबाद की टीम के सामने तो पंजाब की बैटिंग कोलैप्स करी थी। पंजाब की टीम ने I think एक सौ पचास रन भी नहीं मारे थे और उसी टी ट्वेंटी मैच में धवन ने बल्ले के साथ not out ninety nine run मारे थे। यानी धवन एक ऐसा बल्लेबाज है जो सिंगल डबल करके या फिर ठीक ठाक बल्लेबाजी करके बीस से चालीस रन आपको किसी भी टी ट्वेंटी मैच में बना के दे सकता है। तो अगर आप लोग स्मॉल लीग खेलते हैं तो दोस्तों ये आपके एक सेफ चॉइस बनेंगे जिनको फैंटेसी टीम में ले सकते हैं। अगर आप हैदराबाद टीम के गेंदबाजों के सामने धवन की बात करते हैं तो धवन की परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है, आप ऐसा देख सकते हैं। इनकी टीम के सामने जो गेंदबाज इनके सामने जो गेंदबाज गेंदबाजी करेंगे उनके सामने धवन की परफॉर्मेंस, धवन को थोड़ा सा लेफ्ट बल्लेबाज हैं तो ऑफ ब्रेक गेंदबाज तंग करते हैं। तो टॉस के बाद देखें क्या इस मैच में वॉशिंगटन सुंदर खेल रहे हैं। फिर अगर हम बात करें जॉनी बेयरस्टो की तो आप भाई जॉनी बेयरस्टो को टीम में ले सकते हैं, लेकिन ध्यान ये रखना कि इनको एक गेंदबाज है पैट कमिंस जो कि परेशान करता है। पैट कमिंस ने पच्चीस बॉल में दो बार तो बेयरस्टो को आउट किया और पच्चीस बॉल में पैट कमिंस ने धवन को आउट किया, लेकिन धवन ने पच्चीस बॉल में आउट होने से पहले इकतीस रन मारे थे और बेयरस्टो ने पच्चीस मैच पच्चीस बॉल में सोलह रन मारे, दो बार आउट हो गया। तो पैट कमिंस वो गेंदबाज है जो इस मैच में इन दोनों को तंग कर सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं कि इस टी ट्वेंटी मैच में ग्रैंड लीग के अंदर अपनी फैंटेसी टीम में जॉनी बेयरस्टो, शिखर धवन, पैट कमिंस तीनों को एक साथ तो ले लिया, लेकिन इन तीन में से किन्हीं दो को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाएंगे तो विन करने के चांस कम हो जाएंगे, नहीं बनाएंगे तो विन करने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। इसके अलावा जब जोनी बल्लेबाजी करेगा और इस मैच में अगर शिखर धवन जल्दी आउट होता है तो फिर इनकी टीम अपने ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज जैसे कि शहबाज अहमद की चॉइस इनके पास है, उनको पावर प्ले में गेंदबाजी करवा सकती है, क्योंकि कहा जाता है जोनी बेयरस्टो को आईपीएल के अंदर जो स्पिन गेंदबाज है तंग कर सकते हैं और तेज गेंदबाजों के सामने वो रन मार सकता है। प्रभ सिमरन की बात करें तो भाई हर बॉल पे बड़ा शॉट खेलने का कोशिश करता है, तो यही एक रीजन है कि प्रभ सिमरन को स्टार्ट तो अच्छे मिल रहे हैं लेकिन अच्छे स्टार्ट को बड़ी पार में कन्वर्ट नहीं कर पा रहा। अगर प्रभ सिमरन इस मैच में ओपन करता है तो ओपन करता है पूरे छह और बल्लेबाजी का मौका मिलता है, तो वहां तो दोस्तों अच्छे स्टार्ट को फिफ्टी में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन जब ये बल्लेबाजी करता है थोड़ा फर्स्ट डाउन पे तो पावर प्ले में बल्लेबाजी कम मिलती है या कभी कभार पावर प्ले के बाद बल्लेबाजी मिलती है, तो वहां पे अच्छे स्टार्ट को बड़ी पार में कन्वर्ट करने के चांस कम होते हैं। अपोनेंट टीम के तेज गेंदबाज भुवी ने सात बॉल में ग्यारह रन देके दो बार आउट किया और नटराजन ने नौ बॉल में सोलह रन देके एक बार आउट किया। इस रन पे खेले एकमात्र टी ट्वेंटी मैच में छब्बीस रन मारे थे प्रभ सिमरन ने। फिर उसके बाद आपके आ जाते हैं सैम करन। भाई आप इसको आंख बंद करके फैंटेसी टीम में रखना है स्मॉल लीग के अंदर, क्योंकि सैम बल्ले गेंद दोनों से कंट्रीब्यूट करता है और पंजाब की टीम सैम को बल्लेबाजी ऊपर भी करा रही है। पिछले मैच में थोड़ा सा अनलकी था कि बॉल को सीधे फील्डर के हाथ में मार बैठा, अदरवाइज आपने देखा होगा इस रन पे जब पहला मैच हुआ था बल्ले के साथ तिरसठ रन मारते। और प्लस में ध्यान रखना सैम करन इस मैच में क्या चार ओवर गेंदबाजी कर पाएगा नहीं कर पाएगा, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि इस मैच में पंजाब की टीम ने क्या राहुल चहर को खिलाया, क्या पंजाब की टीम ने सैम करन उसको सिकंदर रजा को खिलाया। अगर इस मैच में सिकंदर रजा नहीं खेल रहा, राहुल चहर नहीं खेल रहा, तो सैम करन के गेंदबाजी ज्यादा करने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे, तो उसी वजह से सैम को फिर फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान आप बना सकते हैं। मेरे को लग रहा है सिकंदर रजा ये मैच में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, इस वजह से मैं रजा को टीम में नहीं लूंगा। फिर आप बात करोगे शशांक के बारे में कि भाई शशांक और आशुतोष का क्या करना है, तो देखो मैं आपको बता दूं कि स्मॉल लीग की टीम के अंदर तो आपका अपोनेंट इन दोनों बल्लेबाजों को लाएगा नहीं। आप सवाल करोगे भाई ग्रैंड लीग का बताओ, ग्रैंड लीग में लेना नहीं लेना, कम लोग टीम में ले रहे हैं, अगर परफॉर्म कर दिया तो मे भी हम ग्रैंड लीग में अच्छा रैंक ला सकते हैं। तो ग्रैंड लीग में कैसे आपको शशांक और आशुतोष को लेना है, वीडियो में आगे चल के आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं, बस वीडियो को देखते जाओ। जितेश की बात करें तो भाई जितेश टीम का पावर हिटर है। पावर हिटर का काम क्या होगा, आया पहली बॉल से बड़े शॉट खेलने का ट्राई करना है, बड़े शॉट खेलने के चक्कर में अपने विकेट को थ्रो भी कर सकते हैं, जैसे आपने गुजरात के सामने पिछले टी ट्वेंटी मैच में देखा होगा, जितेश ने राशिद की दो बॉल पे दो छक्के मार दिए। अब जितेश ने तीसरा छक्का वापस से मारने का ट्राई किया और राशिद खान ने जितेश को आउट कर दिया। तो यही होता है जब आप लोग पावर हिटर बल्लेबाज को फैंटेसी टीम में लेंगे तो भाई उनकी कोई गारंटी नहीं है कि वो इस मैच में जीरो पे भी आउट हो सकते हैं और मे भी हो सकता है तीस चालीस रन का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो भी कर दे, ठीक है। फिर आगे चलेंगे हरप्रीत बरार के बारे में। भाई हरप्रीत की गेंदबाजी देख लो, IPL 2024 में इकोनॉमिकल गेंदबाजी की है, अपोनेंट टीम के लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों को निकाल दिया, तो इस टी ट्वेंटी मैच में हरप्रीत वापस से अच्छी गेंदबाजी करवा सकता है। पिछले टी ट्वेंटी मैच में स्पिन गेंदबाज ने इस पे अच्छी गेंदबाजी की थी, तो आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा डिफरेंशियल प्लेयर हरप्रीत बरार को शामिल कर सकते हैं स्मॉल लीग के अंदर।
हर्षल पटेल की बात करें तो अगर पंजाब भाई पहले गेंदबाजी करती है तो या फैंटेसी टीम में ट्राई करना। चेस में मेरे को नहीं लगता कि इस मैच में आपका अपोनेंट हर्षल पटेल को फैंटेसी टीम में लाएगा। और जब पंजाब की टीम पहले गेंदबाजी करेगी ना, आपके अपोनेंट जो सोचने में मजबूर हो जाएगा कि हर्षल को टीम में लूं, क्योंकि IPL 2024 में इनकी गेंदबाजी फिलहाल काफी गंदी रही है और काफी महंगे साबित हुए। फिर अगर कगिसो रबाडा की बात करें तो कगिसो रबाडा पंजाब टीम के विकेट टेकिंग गेंदबाज है, आप कह सकते हैं पंजाब टीम के किंग है। तो कगिसो रबाडा आप ग्रैंडली खेल रहे हो, स्मॉली खेल रहे हो, दोनों ही के अंदर अपनी फैंटेसी टीम में इनको लेके चल सकते हैं। और कगिसो रबाडा हैदराबाद टीम के कौन से बल्लेबाज को सबसे ज्यादा परेशान करता है, वीडियो में आगे चल के आपको बताऊंगा। अर्शदीप की बात करें तो पंजाब पहले गेंदबाजी करे तो देख लेना, हालांकि अर्शदीप गेंदबाजी अच्छी कर रहा है लेकिन अर्शदीप को विकेट नहीं मिल रहा। अर्शदीप के साथ मैंने एक बात पता है क्या नोट करी कि मान लो अर्शदीप अगर इकोनॉमिकल गेंदबाजी कर रहा है, ठीक है, तो अर्शदीप को विकेट कम मिलते हैं, लेकिन जब अर्शदीप जो है रन खाता है तो भाई इसको विकेट ज्यादा मिलते हैं, ठीक है। तो ये चीज थोड़ी सी इसके साथ रही है अर्शदीप के साथ। आप आईपीएल के कितने मैचेस उठा लो, जब अर्शदीप ने मार खाई है, अर्शदीप ने विकेट लिए हैं, जब अर्शदीप ने इकोनॉमिकल गेंदबाजी किया है, विकेट काफी कम चटकाए हैं। अब आपके सामने एक बॉलिंग चार्ट है, ये बॉलिंग चार्ट से आपको थोड़ा आइडिया लगेगा हैदराबाद टीम का जो कप्तान पैट कमिंस है वो पावर प्ले में कैसे अपने गेंदबाजों को यूज करता है। तो देखो, भुवनेश्वर कुमार पावर प्ले में गेंदबाजी करवा सकता है, पैट कमिंस एक ओवर, उसके बाद शहबाज अहमद गेंदबाजी करवा सकता है या फिर अभिषेक शर्मा, ठीक है। ये कुछ विकल्प है इनकी टीम के पास जो पावर प्ले में इनकी टीम के कप्तान यूज करते हैं। जयदेव उनादकट भी है, सिर्फ एक गेंदबाज मयंक मार्कंडे इनकी टीम में ऐसा है जिसने अभी तक IPL 2024 में पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करवाई। पावर प्ले खत्म हुआ, मयंक मार्कंडे गेंदबाजी कर रहा है और फिर पावर प्ले के बाद 12 से 16 में पैट कमिंस ने काफी अच्छी गेंदबाजी की है। लेकिन 17 से 20 की बात करें तो इस साल IPL 2024 में हैदराबाद की गेंदबाजी कमजोर रही है। आप यहाँ पे भुवी के आंकड़े देख सकते हैं, नटराजन के देख सकते हैं, लेकिन पैट कमिंस ने 17 से 20 में अच्छी गेंदबाजी करवाई है। इसके अलावा मयंक मार्कंडे और जयदेव उनादकट कोई गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाया सिवाय पैट कमिंस के। अब बात करेंगे हैदराबाद की, तो हैदराबाद की टीम में ट्रेविस हेड खेल रहा है। ट्रेविस हेड को आपको फैंटेसी टीम में छोड़ना नहीं है, क्योंकि ट्रेविस हेड एक ऐसा बल्लेबाज है, अगर अपोनेंट टीम ने किसी भी एक ऐसे गेंदबाज को गेंदबाजी दे दी जो अच्छी फॉर्म में नहीं है, उस गेंदबाज के एक सिंगल ओवर में 20 रन मार सकता है, ठीक है, एक ही ओवर में सारे गेम को चेंज कर सकता है। तो इस स्मॉल लीग में मैं आपको कहूंगा अपने ट्रेविस हेड पर रिस्क नहीं लेना। और ट्रेविस हेड इस मैच में कितना रन मारेगा ये डिपेंड करता है ट्रेविस हेड को पावर प्ले में बल्लेबाजी करने का कितना मौका मिला और क्या अपोनेंट टीम ने पावर प्ले के अंदर स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी कराई, क्योंकि ट्रेविस हेड की परफॉर्मेंस स्पिन गेंदबाजों के सामने बेकार है और तेज गेंदबाजों के सामने जबरदस्त गेंदबाजी करते, जबरदस्त बल्लेबाजी करते हैं। तो देखते हैं इस मैच में पंजाब की टीम क्या पावर प्ले में स्पिन गेंदबाज को यूज करेगी। अगर आप अभिषेक की बात करते हैं तो आपने देख लिया अभिषेक जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं, प्लस में पिछले टी ट्वेंटी मैच में टीम ने पार्ट टाइम गेंदबाजी कराई है। साल 2023-24 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात करें तो टूर्नामेंट में अभिषेक की परफॉर्मेंस दमदार रही थी। ध्यान ही रखना अभिषेक और भी खतरनाक हो सकते हैं अगर पावर प्ले के अंदर पंजाब की टीम ने इनके सामने स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी करा दी। जैसे एक टी ट्वेंटी मैच में देख रहा था कोलकाता की टीम ने वरुण चक्रवर्ती को गेंदबाजी करा दी और वरुण चक्रवर्ती की जबरदस्त पिटाई अभिषेक ने कर दी थी। हालांकि इसमें अभिषेक जबरदस्त फॉर्म में है तो अभिषेक को ड्रॉप करने के बारे में सोचूंगा नहीं।
उसके बाद मार्करम आ गया, तो एडन मार्करम दोस्तों राहुल त्रिपाठी की गैर मौजूदगी में पिछले तीन पिछले टी ट्वेंटी मैच में तीन पे खेला है। अगर इस टी ट्वेंटी मैच में एडन मार्करम को कोई गेंदबाज पंजाब का तंग कर सकता है तो वो उनकी टीम के गेंदबाज हरप्रीत रहेंगे, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने मार्करम की आईपीएल में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही है। अगर हरप्रीत के सामने बात करें तो आप देखिए दस बॉल में मार्करम ने चौदह रन मारे हैं और एक बारी आउट हो गया, और मेरे को लग रहा है दूसरी पारी में ड्यू आ जाए तो जो गेम है वो बदल सकता है। मे बी हरप्रीत दूसरी पारी में अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए, लेकिन अगर हैदराबाद पहली पारी में बल्लेबाजी करती है तो इस मैच में हरप्रीत जो है मार्करम के सामने अच्छी गेंदबाजी करवा सकता है। शहबाज अहमद की बात करें तो भाई देखो इसको काफी कम लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, लेकिन ये एक ऐसा खिलाड़ी जो लगातार पिछले कुछ टी ट्वेंटी मैच में बेहतर फैंटेसी पॉइंट आपको दे रहे हैं। देखो विकेट मिला, विकेट मिला, विकेट मिला, बल्ला बल्ले बल्लेबाजी करने को जल्दी मिल रहा है, अट्ठारह बाईस रन मार दिए, तो आप ये कह सकते हैं औसतन एक टी ट्वेंटी मैच में आपको पता भी नहीं चल रहा और शहबाज अहमद तीस चालीस फैंटेसी पॉइंट आपको दे रहा है। तो आप लोग अपनी फैंटेसी की टीम में स्पेशली ग्रैंड लीग के अंदर शहबाज को जरूर ट्राई करना। और आपने मेरे जो ग्रैंड लीग के फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन देखे होंगे, मेरी एक मेगा लीग में जरूर आपने शहबाज अहमद को पाया होगा। हेनरी क्लासन ऐसा कीपर बल्लेबाज टीम में जाएगा, कोई डाउट क्लासन के ऊपर है ही नहीं। नीतीश रेड्डी की बात करें तो भाई आपने नीतीश रेड्डी को अगर मेगा लीग में ट्राई करना है तो ध्यान रखना नीतीश रेड्डी को मेगा लीग में तब ट्राई करना है जब इस मैच में हैदराबाद की टीम चेस करती है। अगर हैदराबाद की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो नीतीश रेड्डी को मेगा लीग में ट्राई मत करना। उसके बाद अब्दुल समद, सेम वही बात कहूंगा, अगर मेगा लीग में ट्राई करना है, मेगा लीग में कप्तान वाइस कप्तान करना है तभी ट्राई करना जब दोस्तों इनका टीम चेस करे, पहले बल्लेबाजी करती है, तो अब्दुल समद को अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा कप्तान वाइस कप्तान ट्राई ना करें। पैट कमिंस को आंख बंद करके टीम में लोगे, क्योंकि हैदराबाद का एक यही तो गेंदबाज है जो अच्छी गेंदबाजी कर रहा है। जयदेव उनादकट फिलहाल मैं स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में अवॉइड कर रहा हूं। भुवनेश्वर की बात करें, पिछले टी ट्वेंटी मैच में अच्छी गेंदबाजी करवाई है, चार ओवर में अट्ठाईस रन दिया, एक बल्लेबाज को भी आउट किया है, लेकिन इस टी ट्वेंटी मैच में स्मॉल लीग के अंदर मैं भुवी पे रिस्क नहीं ले सकता। अगर मेरे को मेगा लीग खेलनी है तो एक बार भुवी के बारे में सोचेंगे, लेकिन मुझे पता है जो मेरा अपोनेंट है वो अपनी स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में भुवी को लेके नहीं आएगा, मैं लेके चला गया तो बहुत बड़ा एक रिस्क हो सकता है। मयंक मार्कंडे की बात करें तो आज इस मैच में आपकी फैंटेसी टीम में सर डिफरेंशियल गेंदबाजी जा सकता है, क्योंकि पंजाब टीम अगर पहले बल्लेबाजी करती है और पंजाब की बैटिंग कोलैप्स करेगी तो उसमें मयंक मार्कंडे का कंट्रीब्यूशन काफी ज्यादा होगा, क्योंकि मयंक मार्कंडे ने जब पिछली बार पंजाब के साथ टी ट्वेंटी मैच खेला था तो I think उस टी ट्वेंटी मैच में पंजाब टीम के चार बल्लेबाजों का आउट किया था। तो मयंक मार्कंडे पे आपकी नजर होनी चाहिए, इस टी ट्वेंटी मैच में चार ओवर गेंदबाजी मिलती है दमदार परफॉर्मेंस करेंगे। अगर हैदराबाद पहले गेंदबाजी कर रही है तो भूल के भी अपनी फैंटेसी टीम में टी नटराजन को ड्रॉप मत करना, क्योंकि पंजाब टीम के बल्लेबाज का कोई भरोसा नहीं है। अब पंजाब टीम के बॉलिंग चार्ट को देखते हैं कि टीम के कप्तान धवन के पास क्या विकल्प है और कैसे अपने गेंदबाज को रोटेट कर रहे हैं। अर्शदीप पावर प्ले में, कगिसो रबाडा पावर प्ले में, सैम करन पावर प्ले में, यानी पंजाब टीम पावर प्ले में तेज गेंदबाज को ज्यादा गेंदबाजी कराते कंपेयर में स्पिन के गेंदबाजी करवाई हरप्रीत ने, लेकिन सिर्फ दो ओवर कराई है। जैसे ही पावर प्ले कंप्लीट हुआ हरप्रीत बरार आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, ठीक है।
अगर इस टी ट्वेंटी मैच में पंजाब की टीम एक ही स्पिन गेंदबाज के साथ खेल रही है तो पूरे चांस है कि हरप्रीत इस मैच में चार ओवर गेंदबाजी करे, लेकिन पंजाब की टीम दो या दो से ज्यादा स्पिन गेंदबाजों के साथ खेलती तो चांस बनते हैं कि हरप्रीत को पूरे चार ओवर गेंदबाजी नहीं मिलेगी। सात से ग्यारह, बारह से सोलह की बात करें, हर्षल पटेल गेंदबाजी कर रहा है, सिकंदर रजा खेल रहा है, ये गेंदबाजी कर रहा है, राहुल चाहर खेलेगा, वो सात से ग्यारह, बारह से सोलह में गेंदबाजी करेगा। सत्रह से बीस की बात करें तो पंजाब और हैदराबाद टीम की सिचुएशन सेम है कि सत्रह से बीस में दोनों टीम के रन, दोनों टीम के जो गेंदबाज हैं वो रन खाते हैं। आपने क्या देखा हैदराबाद की टीम में पैट कमिंस वो गेंदबाज जिसने सत्रह से बीस में अच्छी गेंदबाजी की है। अगर पंजाब की बात करें तो सैम करन वो गेंदबाज है जिसने सत्रह से बीस में अच्छी गेंदबाजी की है, लेकिन पंजाब टीम के कप्तान धवन पर डिपेंड करेगा क्या वो इस मैच में सैम करन को सत्रह से बीस ओवर के बीच गेंदबाजी करवाएगा। तो भाई ये सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको शेयर कर दी। अब मैं आपको बता रहा हूं अपनी फाइनल टीम स्मॉल लीग की, मेगा लीग की टीम ऑलरेडी इस वीडियो के अंदर मैं शेयर कर चुका हूं। बस एक बात वापस मैं यहाँ रिपीट करना चाहूंगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे भाई होते हैं जो डायरेक्टली आके वीडियो को यहाँ पे देखना स्टार्ट करते हैं तो उनको समझ नहीं आता जिन खिलाड़ियों को मैंने फैंटेसी टीम में लिया, जिन खिलाड़ियों को मैंने फैंटेसी टीम में नहीं लिया, वो मैंने क्यों करा, क्यों मैंने खिलाड़ियों को जिनको टीम में लिया उनको कप्तान वाइस कप्तान बनाया, क्यों कुछ अलग खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान नहीं बनाया। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको सारी बात समझ आएगी, कौन से प्लेयर को कौन से कंडीशन में कब कैसे टीम में लेना है, कौन सा बल्लेबाज कौन से गेंदबाज को टारगेट कर सकता है और कौन सा गेंदबाज कौन से बल्लेबाज को टारगेट कर सकता है। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो फिर भाई आप और भी ज्यादा बेहतर फैंटेसी टीम आज इस मैच में तैयार कर सकते हैं। तो इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो चलो फाइनल फैंटेसी टीम आपको मैं शेयर करता हूं। तो यहाँ पे मैंने कीपर बल्लेबाज दो रखे, क्लासन, जोनी बेस्ट्रो। तो स्मॉल लीग की टीम में मेरे हिसाब से आपको भी इन दोनों कीपर बल्लेबाजों के साथ आज जाना चाहिए। फिर बैटिंग की बात करें, धवन हो गया, ट्रेविस हेड हो गया, अभिषेक शर्मा हो गया। अभिषेक शर्मा को फैंटेसी टीम में कप्तान बना रखा है क्योंकि ट्रेविस हेड जो है ना, इनको टीम बल्लेबाजी करने के बाद हैदराबाद की सब्स्टिट्यूट कर देती है। जैसे ट्रेविस हेड ने बल्लेबाजी की, ट्रेविस हेड को सब्स्टिट्यूट कर देगी, जब इनकी टीम गेंदबाजी करेगी नटराजन को खिलाती है। अभिषेक के साथ यह कि अभिषेक बल्लेबाजी कर रहा है, फिर बल्लेबाजी करने के साथ फील्डिंग करेगा, फील्डिंग के साथ टीम पार्ट टाइम गेंदबाजी दे सकती है। मान लो इस मैच में ट्रेविस हेड भी नहीं चला, अभिषेक भी नहीं चला, लेकिन अभिषेक के पास ये चांस ज्यादा है कि वो फील्ड में कुछ कैच लपक ले, आपको फैंटेसी पॉइंट दे, टीम पार्ट टाइम गेंदबाजी करा दे, विकेट मिल जाए तो फैंटेसी पॉइंट मिल जाए। तो इसलिए स्मॉल लीग में जो एडवांटेज है हेड के कंपेरिजन में अभिषेक के साथ अपने को ज्यादा मिलती है। ऑलराउंडर की बात करें, एडन मार्करम टीम में है, सैम करन है, लियाम लिविंगस्टन आपको फैंटेसी टीम में नजर आएगा। टॉस से पहले सैम करन मेरी फैंटेसी टीम में वाइस कप्तान है, लेकिन मैंने आपको कहा है कि इस टी ट्वेंटी मैच में अगर सिकंदर रज़ा नहीं खेलता, लियाम लिविंगस्टन बल्लेबाजी करने आ जाता है और इस टी ट्वेंटी मैच में जो पंजाब की टीम है राहुल चहर को नहीं खिलाती, तो फिर सैम करन के चारों गेंदबाजी करने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। उस केस में हम सैम को कप्तान और अभिषेक को फैंटेसी टीम में वाइस कप्तान कर सकते हैं, यानी कप्तान वाइस कप्तान को इंटरचेंज कर सकते हैं। काफी चीजें कंडीशन पर डिपेंड करती है, काफी चीजें प्लेइंग इलेवन के कॉम्बिनेशन पर डिपेंड करती है। नीचे गेंदबाजी की बात करें, हैदराबाद से पैट कमिंस है, पंजाब से कगिसो रबाडा और हैदराबाद की टीम से मयंक मार्कंडे आपको नजर आ रहे हैं। मैंने मयंक मार्कंडे को क्यों टीम में लिया, अभी थोड़ी देर पहले मैंने सारे रीजन आपको एक्सप्लेन किए थे।
तो ये मेरा फैंटेसी टीम हो गया, कप्तान अभिषेक, वाइस कप्तान सैम करन, कप्तान सैम करन, वाइस कप्तान आप अभिषेक को बना सकते हैं। अगर कप्तान वाइस कप्तान के बाकी विकल्प के ऊपर बात की जाए तो क्लासन की चॉइस आपके पास, आप क्लासन के साथ जा सकते हैं। गेंदबाजी में बात करें कगिसो रबाडा, पैट कमिंस और मयंक मार्कंडे, तीनों ही ऐसे गेंदबाज हैं जिनको इस टी ट्वेंटी मैच में बिल्कुल आप फैंटेसी टीम ऐसा कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई अब ध्यान ये रखना, तो उसके बाद अगर मेरी फैंटेसी टीम में कोई भी चेंज होगा, सारी अपडेट मैं telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा, यानी डिटो वो सेम टीम जिस टीम के साथ आज इस मैच में खेलने वाला हूं आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि टॉस के बाद मत कहना कि भाई वीडियो में तो आपने अपनी फैंटेसी टीम में जो है मयंक मार्कंडे को ले रखा था, लेकिन टॉस के बाद आपने मयंक मार्कंडे को तो हटा दिया, आप कह रहे हो कि मैंने हरप्रीत बरार को टीम में लिया था और वन साइड विन कर लिया। तो टॉस के बाद टीम में कोई भी चेंजेस होंगे, अपडेट साइड टेलीग्राम में आपको दी जाती है। अच्छा, मैं एक चीज कह रहा था आपको कि भाई देखो अपनी फैंटेसी टीम में आशुतोष और शशांक और यहाँ पे जैसे रेड्डी जैसे बल्लेबाज, समझ जैसे खिलाड़ी, इनको आपने कब फैंटेसी टीम में लेना है? तो भाई सिंपल सी बात है, शशांक, आशुतोष, अब्दुल समद, नीतीश रेड्डी, आपको ये बात दिमाग में सेट करनी है, सारे कौन है, सारे पावर हिटर है। अब मान लो पंजाब की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पंजाब की बैटिंग कोलैप्स करेगी तो पंजाब टीम किसी भी सूरत हाल में शशांक को पहले बल्लेबाजी करने नहीं भेजेगी, पंजाब की टीम किसी भी सूरत हाल में आशुतोष को नहीं भेजेगी, इनकी टीम जो है पारी को संभालने के लिए हरप्रीत बरार को बल्लेबाजी करने भेज देगी कि हरप्रीत भाई आप जाओ थोड़ा सा विकेट पे टिक के बल्लेबाजी करो, क्योंकि हमारी टीम के जो पावर हिटर बल्लेबाज हैं इनको हम ओवर नंबर 16, ओवर नंबर 17, 18, 19, 20 में जाते बल्लेबाजी करें। लेकिन जब पंजाब टीम चेस कर रही है और पंजाब की टीम की रिक्वायरमेंट जो रिक्वायरमेंट रेट है वो 12 की औसत है, ठीक है, तो इनकी टीम के अगर 4-5 बल्लेबाज आउट होंगे तो उस केस में पारी को संभालने के लिए हरप्रीत को नहीं भेजेंगे, फिर तो अटैक करने के लिए शशांक और आशुतोष को भेजेंगे और उस केस में इनके परफॉर्मेंस करने के चांस है। पिछले टी ट्वेंटी मैच में आपने देखा पंजाब टीम की बैटिंग कोलैप्स करी, लेकिन रिक्वायरमेंट रेट काफी ज्यादा था, इस वजह से शशांक आशुतोष को बल्लेबाज में प्रमोशन मिल गया। आप देखो शशांक जितेश से पहले बल्लेबाजी कर रहा है, तो ये एक रीजन है कि मैं आपको हमेशा कहता हूं जब भी किसी पावर हिटर बल्लेबाज को आप लोग अपनी मेगा लीग की टीम में ट्राई करते हैं तो उसको टीम में तब लीजिए जब उसका टीम चेस कर रहा है, क्योंकि टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो टीम इसको बिल्कुल आखिर में भेजेगी। परफेक्ट एग्जाम्पल कल आपके पास आंद्रे रसल का है, जब कोलकाता टीम बल्लेबाजी कर रही है, पहले कोलकाता की बैटिंग कोलैप्स कर रही है, लेकिन कोलकाता टीम रसल को नीचे नीचे बल्लेबाजी करवाई जा रही है और जब कोलकाता टीम के लिए रसल नीचे बल्लेबाजी करना है तुरंत आउट हो गया। लेकिन आपने देखा जब कोलकाता टीम का अच्छा स्टार्ट मिलता है, रसल ऊपर बल्लेबाजी करता है तो रसल बल्ले के साथ परफॉर्म करता है। तो मेगा लीग में पावर हिटर को कब लेना है उम्मीद करता हूं आपको समझ आया। और आने वाले जो फैंटेसी के मैचेस होंगे अब आप उनमें और भी ज्यादा बेहतर तरीके से फैंटेसी टीम बना फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो भाई आप सबके साथ वापस एक बार फिर मेरी मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप सारे भाई लोग अपना ध्यान रखो।